तो आप सभी को हमारे इस वीडियो में बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों मैं शिवम अपने YouTube channel technical Shivam पे स्वागत करता हूं। दोस्तों आज इस video के अंदर मैं आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके भी क्लाउड के अंदर आपका gallery sync नहीं होता है, आपको सिंक प्रॉब्लम देखने को मिल जाता है, आपके gallery का कोई भी फोल्डर यहां पे सिंक नहीं होता है, आपके gallery का कोई भी फोटो वीडियो आपके क्लाउड के अंदर सिंक नहीं होता है, अपलोड नहीं होता है, तो इस प्रॉब्लम को आप कैसे सॉल्व कर सकते हो, कैसे आप इसे अपने मोबाइल फोन के अंदर सॉल्व करोगे और अपना सारा डाटा अपने क्लाउड के अंदर कैसे आप सिंक कर सकते हो। तो वीडियो थोड़ा ध्यान से देखना पड़ेगा तभी आपको पता चलेगा। तो चलो दोस्तों आज का वीडियो कर लेते हैं स्टार्ट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले हमारी एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ऑन कर लें। अब यहाँ पे आपको करना क्या है, क्लाउड ओपन कर लेना है। जैसे आप क्लाउड ओपन कर लेते हैं तो सबसे पहले अपने मोबाइल फोन के अंदर नोटिफिकेशन पैनल को इनेबल करना है और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको सिंक का ऑप्शन, इसे आपको इनेबल कर देना है। जैसे आप इसे इनेबल कर देते हैं उसके बाद यहाँ पे देखने को मिलेगा आपको ऑन और ऑफ, तो आपको इसे ऑन कर देना है, इस पे क्लिक करना है, इस सेटिंग को इनेबल कर लेना है और इस सेटिंग को इनेबल कर लेना है। जैसे आप इस सेटिंग को इनेबल कर लेंगे उसके बाद यहाँ पे देखने को मिलेगा मैनेज सिंक एल्बम, आपको इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे आपको ये देख लेना है कि कहीं आपका सारा का सारा एल्बम यहाँ पे ऑफ तो नहीं है, यानी कि कोई भी एल्बम यहाँ पे आपका सिंक होने के लिए परमिशन आपने अलाउ तो नहीं करके रखा है, तभी जो आपका यहाँ पे प्रॉब्लम देखने को मिल रहा होगा। तो आपको यहाँ पे करना क्या है, अपने उसी एल्बम को यहाँ पे इनेबल कर लेना है जिस एल्बम के अंदर, यानी कि जिस फोल्डर के अंदर आपका डाटा है और उस फोल्डर का सारा का सारा डाटा आप क्लाउड के अंदर सिंक करना चाहते हैं, तो यहाँ पे आपको परमिशन दे देना है और यहाँ पे आपको सारे फोल्डरों को परमिशन नहीं देना है। हो सकता है आपके किसी फोल्डर के अंदर बहुत सारा वीडियो पड़ा हो तो वो वीडियो जब सिंक होगा तो यहाँ पे आपका डाटा भी ज्यादा खत्म होगा और वहां पे आपका जो क्लाउड का स्टोरेज देखने को मिलता है वो जल्दी फुल हो जाएगा। तो यहाँ पे आपको उस फोल्डर को इनेबल कर लेना है, उसके बाद बैक कर लेना है और उसके बाद फिर से बैक करना है और यहाँ पे देखने को मिलेगा सिंक का ऑप्शन, आपको इस पे क्लिक करना है। आपका सारा का सारा यहाँ पे सिंक प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा आपके gallery के अंदर और यहाँ पे आपका gallery का सारा डेटा सिंक हो जाएगा। तो इस तरह से अपने gallery के सिंक प्रॉब्लम को आप सॉल्व कर सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे सॉल्व करके आपको पूरा डिटेल्स में बता दिया है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, इस वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।